hey guys welcome back to my channel so आज मैं आप सबको दिखाने वाली हूँ मेरे कुछ फेवरिट इरिंग्स जो कि मैंने अपने क्लेक्शन में चूज के हैं मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरे फेवरिट फोर इरिंग्स जो कि मैंने अलग अब यट sollte लिये हूँ तो मैं सबसे पहले मेरे मेरे आप सबके फेवरिट बहुत ही pretty लगता है, आप इसको सारी के साथ सूट के साथ कोई भी Indian wear के साथ बहुत अच्छे के से pair कर सकते हैं and यह इसके साथ के matching अगर आप चाहे तो earrings के साथ के matching आप सेट पह ले सक पो ले सकते हैं, इसके बेंगल सिरे मि प vård बैफे सबसे यह बहुत ही हलके हैं यह एवी नहीं है आप इसे भी किसी के वी साथ भी पेर कर सकते हैं आप इसमें कट्स दे सकते हैं जैसे फैदर कट हो उसका इपकी कट्स है इसके अंदर you can see अप इसे अपने किसी भी टरडिशनल वेयर या इंडियन एथनिक वेयर के साथ आप बहुत अच्छे से पेर कर सकते हैं यह बहुत ज़दा छोटे भी नहीं है यह बहुत प्रिटी लगते हैं इसका कलर भी बहुत प्यारा है और इसे भी मैंने एहमदाबाद गुच्राथ से ह ah next hour треть which recently shoppedlà I was ehram Rajasthan और यह बहुत प्यारा है और अपने black beads लगे हैं और यह बहुत ही qute से हैं बहुत ही light weight है और इसके नीचे black beads लगे हैं जो कि बहुत ही cute लगते हैं आपके face पे आप इसे traditional wear, ethne wear के साथ mostly जो मैंने तीनों earrings है मेरे वो traditional wears के साथ ही बहुत ज्यादा अच्छे से pair होते हैं और ये मैंने प्राजस्थान की जोदपूर से purchase किये थे और next and last piece है मेरे पास वो बहुत ही प्यारा है और ये मैंने purchase किया था ये भी मैंने राजस्थान से ही purchase किया था ये मैंने राजस्थान के बिकाने से purchase किया था और ये आप इसको आप अपने किसी भी dress के साथ pair कर सकते हैं विकार इसमें white है और नीचे भी white और इसमें small diamonds लगे है और आप इसे western wear के साथ traditional wear भी wear कर सकते हैं और मैंने western के साथ ये बहुत अच्छे से pair होता है तो ये थे मेरे four favorites earrings and अगर आपके भी कोई इस तरह से बहुत favorites earrings हो तो आप वो भी share कर सकते हैं मेरे साथ hope you liked my video don't forget to like share and subscribe